Happy birthday to you.
नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका शुभ janmdin की इस पावन वेला पर। आपके साथ मैं हूं आपका AstroFriend Santosh Santoshi. आज दिनांक 19 November को जो पैदा हुए हैं, जिनका आज Happy Birthday है, उनके लिए हम बताएंगे कि पूरा दिन आपका कैसा जाएगा और पूरा साल भी कैसा जाएगा। क्या उपाय करके हम पूरे वर्ष को अपने फेवर में कर सकते हैं, बहुत सारी ये जानकारियां हम आपको दे देते हैं। आपकी शिक्षा के विषय में बता देते हैं, आपके संस्कारों के विषय में बता देते हैं, और आपकी नौकरी, आपका व्यापार, आपकी लव लाइफ, आपकी मैरिड लाइफ, सब कुछ आपको पता चल जाता है। आज जिनका वैवाहिक वर्षगांठ है, मैरिज एनिवर्सरी है, उनके लिए भी एक ब्रह्मास्त्र देते हैं। उनको बता देते हैं कि क्या करके आप अपने लव लाइफ, मैरिड लाइफ को ताज़ा बना सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं और बताते हैं सबसे पहले 19 November को पैदा हुए लोगों की शिक्षा इस वर्ष कैसी जाएगी। अगर आप घर के बाहर कहीं रह के अध्ययन कर रहे हैं या कर रही हैं तो आपके लिए शिक्षा का अवसर बहुत अच्छे से आएगा। धन की स्थिति भी आपकी बहुत अच्छी रहेगी, जिससे आपकी शिक्षा निर्विवाद रूप से और निर्बाध रूप से चलती रहेगी। माता-पिता के साथ शिक्षा के स्तर को आप बढ़ाने में कामयाब होंगे। मार्च के बाद थोड़ा सा स्वास्थ्य में गिरावट आ सकता है, जिसकी वजह से शिक्षा प्रभावित होगी, और थोड़ा बहुत लव लाइफ भी जुलाई अगस्त के बाद प्रभावित करेगा। तो दो शिक्षा के ये विशेष मैटर हैं जो हो सकता है आपकी शिक्षा के स्तर को प्रभावित करते, तो इसके लिए आपको बहुत सावधान रहने की आवश्यकता है। अब वो जान लें जो व्यापार कर रहे हैं और 19 November को पैदा हुए हैं। व्यापार के क्षेत्र में आपकी बुद्धिमत्ता काम आएगी और व्यापार को आप फैला सकते हैं। अगर आप पहले से ही सोचे थे कि व्यापार में किसी को प्रवेश कराएंगे तो जनवरी फरवरी में आपके व्यापार में कोई प्रवेश कर सकता है, लाभ आपको जरूर मिलेगा।
विदेश से व्यापार कर रहे थे पहले से ही तो वहां से आपकी इनकम एकदम से बढ़ जाएगी अगर विदेश से व्यापार चल रहा था। ऐसे लोग जो व्यापार के क्षेत्र में कुछ पहले से ही सोच रहे थे फैलाव के लिए, वो रुक जाएं, अभी धन ज़्यादा नहीं लगाना है। प्राइवेट सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर में दो बार आपको अच्छे मौके मिलेंगे। एक मिल रहा आपको जनवरी मिड से और एक मौका आपको मिलेगा अप्रैल के लास्ट से नई नौकरी का। जहां रह रहे हैं यहाँ प्रमोशन की गुंजाइश आपकी जनवरी में होगी और अगस्त में होगी, बीच में आप प्रयास न करिएगा, पैरवी भी काम नहीं आएगा। सरकारी नौकरी, सरकारी क्षेत्र में आपके लिए अवसर ज़्यादा मिलेंगे, नहीं लगी होगी और कुंडली में योग होगा और 19 नवंबर को पैदा हुए हैं तो इस बार सरकारी नौकरी अटल सत्य है, लगनी ही लगनी है। अचल संपत्ति की वृद्धि के संकेत अप्रैल के बाद अचल संपत्ति मिल सकता है। अगर आप 19 नवंबर को पैदा हुए हैं और मैरिड लाइफ के बारे में जानना चाहते हैं तो बहुत स्मूथ आपका मैरिड लाइफ आपकी चलेगी, कहीं से कोई दिक्कत नहीं आएगी, किसी तरह की समस्या नहीं, किसी तरह का हस्तक्षेप नहीं, आपसी तालमेल एकदम से बम बम रहेगा। पूरे वर्ष आप दोनों हंसते खिलखिलाते गुजार देंगे, बहुत अच्छी स्थिति रहेगी। अगर आप 19 नवंबर को पैदा हुए और लव लाइफ के विषय में जानना चाहते हैं तो मैं बता दूं आपको कि 3-4 लव लाइफ आपकी चलेगी इस वर्ष। मतलब ब्रेकअप मिलना, ब्रेकअप मिलना, ब्रेकअप मिलना खूब चलेगा। पंचम के चंद्रमा का एक कमाल रहेगा, तो थोड़ा संभाल कर कहीं ऐसा ना हो कि आप सच में इसी वजह से शिक्षा का स्तर ही खो दें, तो बहुत सावधान मैं कर रहा हूँ। बीमारियों की चर्चा करें तो चश्मे का नंबर आपका बढ़ सकता है और हो सकता है कि पाँव से संबंधित कुछ सर्जरी की नौबत आ जाए। वाहन चलाते समय बहुत सावधान रहिएगा, बहुत जरूरी रहेगा आपके लिए। ये आपके लिए बेहद अनिवार्य रहेगा।
प्रयोग क्या करना है अब उसको आप जान लीजिए। दो नीम का पौधा लेकर कहीं मंदिर में लगा देना है और साथ ही कुछ दवाओं का दान करना है, मेडिसिन्स का। च्यवनप्राश वगैरह तमाम ऐसे आते हैं जो आयुर्वेदिक औषधियाँ होती हैं। कोई आसव ले लीजिएगा, काढ़ा ले लीजिएगा। जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है वो आज ये संकल्प ले लें कि तीन बच्चों की शिक्षा में मदद और शादी में मदद जरूर कर दें। बस, बहुत शुक्रिया, धन्यवाद आप सबका। कुंभ स्पेशल दो बजकर तीस मिनट पर देखना ना भूलिएगा। हमें अनुमति दीजिए, नमस्कार, श्री राधे। नमस्कार। माता पिता का दर्द एक ऐसा दर्द जो उनके बच्चे के अविवाहित होने पर या शादी योग्य होने पर भी शादी ना होने पर होता है। इस दर्द को आपका एस्ट्रो फ्रेंड दिल से महसूस करता है। तभी तो आप सबके लिए एक ऐसा मुहूर्त चुन करके लाया है जब आपके जीवन में प्रारब्ध के आधार पर प्राप्त अविवाहित योग को भी भंग किया जा सकता है। जानते हैं क्या है मुहूर्त? 19 नवंबर 2018, दिन सोमवार, तुलसी विवाह का दिन। आप सबका स्वागत करते हैं ऐसे सभी लोग, लड़के और लड़कियाँ जो विवाह के योग्य हो चुके हैं, सक्षम हैं और फिर भी शादी नहीं हो रही है। देर ना करिएगा, तुरंत कॉल करिए जो नंबर्स आपके सामने चल रहे हैं और अपना अपना रजिस्ट्रेशन करवाइए। धन्यवाद।
जय श्री राधे। AstroFriend Santosh Santoshi ji के द्वारा जन कल्याण और प्राणियों के खुशहाल जीवन के लिए एक महायज्ञ का आयोजन किया जा रहा है। इस महायज्ञ में हर एक हवन कुंड पर एक ब्राह्मण द्वारा आपकी कुंडली के ग्रहों के अनुसार मंत्र जाप और आहुति की व्यवस्था होगी। हमारा उद्देश्य जन कल्याण के साथ-साथ राष्ट्र निर्माण और कल्याण भी है, जिसके लिए अलग से कुंड और ब्राह्मण निर्धारित किए जाएँगे जो santoshi ji के मार्गदर्शन में मंत्र जाप करेंगे। इस आयोजन का हिस्सा बनने के लिए आप हमारे दिए गए नंबर्स पर कॉल और व्हाट्सएप के द्वारा पूरी जानकारी ले सकते हैं और अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। हमारे नंबर्स हैं nine five six zero four four seven zero zero zero, nine nine one zero two nine one eight five zero, nine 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 zero two four zero nine nine. Delhi और एनसीआर में रहने वालों के लिए खुशखबरी, आप अपना रजिस्ट्रेशन हमारे कार्यालय पर आकर भी करा सकते हैं। हमारा पता है B thirty five G M one, Shalimar garden extension two, Sahibabad, Ghaziabad, Uttar Pradesh. यज्ञ के लिए रजिस्ट्रेशन पहले आओ पहले पाओ के आधार पर होगा।
के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।